Mita और Usha पार्टनर हैं और 1st April को उनकी जो कैपिटल्स दे रखी हैं वो रुपीज़ 1,40,000 और रुपीज़ 1,20,000 हैं। उनकी जो drawings हैं ड्यूरिंग the year वो रुपीज़ 32,000 Mita की है और 24,000 Usha की है। और ये जो ड्राइंग है उन्होंने एक पर्टिकुलर डेट को करी थी ऑन 1st January 2016। यहाँ पे मैं और बता दूं बच्चों, इन Mita और Usha का जो आपस का प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो टू इज टू थ्री है। ठीक है बच्चों, अब इन्हें बाद में पता चला कि प्रॉफिट जब इन्होंने बांट लिया तो इन्हें बाद में पता चला कि interest on capital at the rate 6% per annum, interest on drawing at the rate 6% per annum और Mita का जो कमीशन है रुपीज 8,000, वो ये तीनों चीज अलाउ करना और चार्ज करना भूल गए हैं। आपसे कहा गया एक एडजस्टमेंट एंट्री पास करिए to rectify the following errors. ठीक है बच्चों, आपको एक ही सिंगल एडजस्टमेंट एंट्री पास करनी है इस गलती को सुधारने के लिए। तो ये जो क्वेश्चन है बच्चों, this is question number 67 of the book TS Grewal edition 2023 and the chapter is accounting for partnership firms fundamentals. तो आइए देखिए बच्चों इसका सॉल्यूशन कैसे किया जाएगा। तो बच्चों सबसे पहले काम करिए, आप इनका interest on drawing निकाल लीजिए Mita और Usha दोनों का। तो Mita का जो interest on drawing आएगा वो 32,000 into six by hundred into three by twelve लिया जाएगा, because exactly 3 months के लिए ही drawings का इंटरेस्ट निकलेगा, because drawing एक पर्टिकुलर डेट पे करी गई है 1 January 2016, तो उस केवल 3 मंथ्स बचेंगे आफ्टर that drawing, तो आपको 3 मंथ्स का इंटरेस्ट निकालना है। ठीक है बच्चों, ये निकल कर आएगा रुपीज 480। ऐसे ही Usha का भी interest on drawing निकाल लीजिए, 24,000 का 6% इंटू थ्री बाई ट्वेल्व, ये आ जाएगा निकल कर 360। तो interest on drawing निकल गए बच्चों इन लोगों के 480 और 360। Interest on capital निकालने में कोई दिक्कत नहीं आएगी, interest on capital opening capital भी निकलना है और फॉर the whole year निकलना है, जो कि 1,40,000 का 6% निकलेगा 8,400 और 1,20,000 का 6% निकलेगा 7,200। तो बच्चों जब हम इनकी एडजस्टमेंट टेबल बनाएंगे, क्योंकि एडजस्टमेंट एंट्री का आपको पास करने से पहले आपको एक एडजस्टमेंट टेबल बनानी है, तो उस एडजस्टमेंट टेबल में सबसे पहले interest on capital जो है वो इन लोगों को क्रेडिट कर दीजिए, जो कि Mita का आएगा 8,400, Usha का आएगा 7,200 और दोनों जोड़कर पूरा फर्म का और डेबिट कर देंगे 15,600 से।
ठीक है बच्चों, interest on capital जब पार्टनर को दिया जाएगा तो पार्टनर तो क्रेडिट हो जाएंगे मगर फर्म जो है वो डेबिट हो जाएगी। ठीक है, फर्म को हमेशा पार्टनर्स के अपोजिट रखना है आपको। अब रही बात interest on drawings की, तो interest on drawings जो है आप 480 से Mita को डेबिट करिए क्योंकि इनसे ये लिया जाना है, 360 से Usha को डेबिट करिए और फर्म को क्रेडिट कर दीजिए 840 से। अब ये लोग डेबिट हुए हैं तो फर्म क्या होगी बच्चों, क्रेडिट। अब Mita का जो कमीशन है वो केवल Mita को क्रेडिट करिएगा, Usha को नहीं, और फर्म को डेबिट कर दीजिए क्योंकि कमीशन Mita को तो दिया जाएगा मगर फर्म को से लिया जाएगा। ठीक है बच्चों, that's why. अब जब आपने तीनों गलतियां सुधार ली तो अब फाइनली फर्म के हिसाब से देखिए कि फर्म को ओवरऑल इसमें फ़ायदा हुआ या नुकसान। आखिरी स्टेप आपको फर्म के हिसाब से ही करना है। तो फर्म को 15,600 और 8, 23,600 का नुकसान हो रहा है और 840 का फर्म को फ़ायदा हो रहा है। तो फर्म को ओवरऑल नुकसान हो रहा है 22760 का इन गलतियों को सुधारने में, और फर्म इस अमाउंट से खुद तो क्रेडिट हो जाएगी और इनको इस लॉस को पार्टनर में बांट देगी टू टू थ्री के रेशियो में। ठीक है बच्चों, तो जो कि Mita का निकल कर आएगा आप डिवाइड करके देख लीजिएगा 9104। ठीक है बच्चों, और इसका आएगा Usha का सिक्स, अभी बता दो बच्चों कितना आएगा, 13656 आएगा बच्चों, कैलकुलेट करके देखिएगा 13656 ही आएगा। ठीक है बच्चों, और जब सारी गलतियां ठीक हो जाएं और फाइनली आपने फर्म को भी बैलेंस कर लिया हो तो लास्ट में हमें निकालना होता है इन लोगों का नेट इफेक्ट। अब नेट इफेक्ट कैसे निकलेगा, Mita को देखिए इसका क्रेडिट है 16,400, 16,400 में से 400 गए तो बचेगा 16,000, 80 और गया तो 15,920, 15,920 में से 9 गए तो 6,920, 6,920 में से 100 गए तो 6,820, 6,820 में से 4 गए तो 6,816 क्रेडिट, क्योंकि Mita का क्रेडिट ज़्यादा है डेबिट से। ऐसी Usha का देखिए 13,000 और 600 और 13,600 में 300 जोड़ेंगे 13,900 और 60 प्लस वन सिक्स, फिफ्टी सिक्स करेंगे तो आएगा 14,016। 14,016 में से 7,200 कम करेंगे तो 14,016 में से 7 गया तो 7,016 और 7,016 में से 200 गया तो 6,816 आ जाएगा और ये डेबिट आएगा। फर्म का नेट इफेक्ट नील आता है, हमेशा ध्यान रखिएगा बच्चों। अब रही बात एडजस्टमेंट एंट्री की, तो आप एडजस्टमेंट एंट्री आप बना सकते हैं। देखिए Usha को आपको डेबिट करना होगा विद रुपीज़ 6816 और Mita को जो है आपको क्रेडिट करना होगा विद रुपीज़ 6816। ठीक है बच्चों, तो आइए अब एडजस्टमेंट एंट्री भी बना लेते हैं। तो ये एडजस्टमेंट एंट्री कुछ इस तरह से बनाई जाएगी बच्चों। Usha's capital account debit to Mita's capital account. और ये अमाउंट आएगा 6816 6816। और इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Question number 67, TS Grewal, chapter is accountingforpartnershipfirms, that is fundamentals, edition of the book is 2023। मैं हूं प्रवीण सर, आपका accounts टीचर, और आप मेरे इस चैनल को बच्चों, अ, जो है फॉलो करते रहिए। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इस वीडियो को आप लाइक करिए और, और स्टूडेंट्स के साथ भी शेयर करिए। मैं आपको इसी तरह से और सभी क्वेश्चंस के, अ, इस चैप्टर के सारे क्वेश्चंस के as well as class twelfth accounts के सभी चैप्टर्स के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन आप लोगों को प्रोवाइड करता रहूँगा and along with the conceptual clarification.